हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Digi Bharat, मैं हूं सोनू कुमार। दोस्तों आज मैं आपके लेकर आ गया हूं काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो। जैसा कि आप जान रहे हैं कि हम अपने चैनल पे vita video editing पे एक सीरीज चला रहा हूं, तो आज भी मैं आपको उसी सीरीज का एक पार्ट लेकर आया हूं जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि आप vita video editing में आप किस तरह से कलर करेक्शन कर सकते हैं, यानी कि आप कलर करेक्शन कर सकते हैं अपने वीडियो फुटेज में अपने मोबाइल से और vita video editing के मदद से कैसे कर सकते हैं उसी के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी। और अगर आप प्रीवियस वीडियो देखना चाहते हैं इस सीरीज का तो आई बटन पर लिंक है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बता दूं, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लेकर आते रहता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपने मोबाइल का स्क्रीन शेयर कर दिया, जैसा कि आप देख रहे होंगे। अब चलिए vita app को हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो आप प्ले स्टोर पे जाके आप इसको इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे यहाँ vita लिख के सर्च कीजिएगा आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। तो देख रहे होंगे हमारे मोबाइल में vita video editing का फुल इंटरफेस कुछ इस तरह से आ जाता है। अब चलिए हम यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट को क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करूँगा। जैसे हम यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा वीडियो फुटेज आ जाएगा, जिसमें से हम वीडियो फुटेज को चूज करना चाहते हैं उस वीडियो को हम यहाँ पे चूज कर लेंगे जिसको हम एडिट करना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक वीडियो फुटेज को चूज कर लिया। जैसे हमने चूज किया तो देखिए इस ऐप का फुल इंटरफेस आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाता है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसमें मैं आपको कलर करेक्शन करके दिखाऊंगा मोबाइल में ही, और वो भी vita video editing के मदद से। तो कैसे होगा चलिए आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे जो वीडियो क्लिप हमने यहाँ पे इंपोर्ट कराया है उसमें आप देख रहे होंगे ये नॉर्मल कलर में अभी है जो मैंने शूट किया था, इसमें अभी कोई करेक्शन नहीं किया गया है। अब चलिए हम इसमें कुछ करेक्शन करके आपको दिखाते हैं कलर करेक्शन के किस तरह से हम इसमें कलर करेक्शन कर सकते हैं। तो मैं इस पार्ट पे इसको रहने देता हूं। अब चलिए हम इसमें कलर करेक्शन करके आपको दिखाते हैं। उसके लिए आपको सिंपली कुछ नहीं करना, इस वीडियो को आपको सेलेक्ट करना है जिस वीडियो को आप यानी कि जिस क्लिप को आप यहाँ पे कलर करेक्शन करना चाहते हैं। जैसे ही हमने इसको सेलेक्ट किया तो आप देख रहे होंगे नीचे एडिट के सारे टूल्स आपके सामने आ जाते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में सारे डिटेल में बता रखे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक टूल्स के बारे में आपको प्रीवियस में नहीं बताया था, जिसका नाम है यहाँ पे एडजस्टमेंट। तो एडजस्टमेंट पे हम क्लिक करते हैं। एडजस्टमेंट की मदद से ही आप vita video editing से आप यहाँ पे कलर करेक्शन कर सकते हैं अपने वीडियो क्लिप में। कैसे, चलिए दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने एडजस्टमेंट पे क्लिक किया तो नीचे की तरफ कुछ टूल्स हमारे सामने आ गए। यहाँ से इस टूल्स के मदद से आप यहाँ पे सबसे पहले तो ब्राइटनेस चेक कर ले कि आपका ब्राइटनेस जो वीडियो में है वो सही है या नहीं। अगर सही है तो ठीक है, नहीं है तो आप उसको बढ़ा या घटा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ब्राइटनेस को यहाँ पे मैंने एडजस्ट कर लिया। तो ब्राइटनेस को एडजस्ट करने के बाद जो दूसरा टूल्स हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे वो है सेचुरेशन का। तो सेचुरेशन पे हम क्लिक करते हैं। सेचुरेशन पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे और ऊपर की तरफ आप देख रहे होंगे एक लाइन आ जाता है जिसमें एक ब्लू पॉइंट है, उससे आपको सेचुरेशन को बढ़ाना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे सेचुरेशन को बढ़ाइएगा तो देखिए वीडियो क्लिप में आपको जो भी कलर है वो ज़्यादा यहाँ पे सेचुरेटेड होकर दिखेगा, जो कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे। तो आप जितना रखना चाहते हैं अपने हिसाब से यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे फ़िलहाल इसको रखता हूँ 29 पॉइंट पे, 29% पर मैं इसको सेचुरेशन को बढ़ा दिया। आप सेचुरेशन बढ़ाने के बाद मैं यहाँ पे अगर कॉन्ट्रास्ट पे जाता हूँ और कॉन्ट्रास्ट को भी मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ तो आप देख रहे होंगे जो हमारा वीडियो क्लिप है वो कितना बेहतर आपको देखने को मिल रहा होगा। यही तीन टूल्स के मदद से मैंने यहाँ पे कलर करेक्शन कर दी और काफ़ी अच्छा, काफ़ी cinematic लुक यहाँ पे आ चुका है। और भी यहाँ पे आपको कई सारे टूल्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि हाईलाइट्स। अगर आप हाईलाइट्स को बढ़ाना चाहते हैं बढ़ा सकते हैं, उसको हल्का घटाना चाहते हैं तो आप घटा भी सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद शार्पनेस को अगर आप यहाँ पे बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा सकते हैं। मैं फिलहाल के लिए शार्पनेस उतना ही रहने देता हूँ जितना ऑलरेडी है, क्योंकि शार्पनेस बढ़ाने से क्या होता है कि आपके चेहरे पर अगर कोई पॉइंट वगैरह है तो वो दिखने लगता है, और जितना सॉफ्ट रहेगा उतना कम दिखेगा, यानी कि उतना ग्लो ज़्यादा आएगा वीडियो में। तो शार्पनेस मैं रहने देता हूँ। उसके बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको एक वार्म्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आप इसको बढ़ाते हैं तो हल्का सा वार्म कलर आ जाएगा आपके वीडियो में। उसके बाद यहाँ पे टिंट का भी है, उसके बाद फेड का है और यहाँ पे एक वेजिनेट का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो ये कुछ ऑप्शन है, लेकिन जो मेनली ऑप्शन है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं अपने वीडियो एडिटिंग में वो है सबसे पहले तो ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा करना, दूसरा सेचुरेशन बढ़ाना और तीसरा कॉन्ट्रास्ट बढ़ाना। इसी तीन टूल्स का हम बेसिकली इस्तेमाल करते हैं अपने वीडियो में और इस्तेमाल करके आपको एक cinematic फुटेज यहाँ पे देखने को मिल जाता है। चलिए सारे ओके करने के बाद मैं इसको प्ले करके आपको दिखा देता हूँ कि कैसा इसका लुक आया। तो आप देख रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा cinematic आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। तो देखिए यहाँ पे जो मैंने वीडियो फुटेज को यहाँ पे मैं चला के दिखा रहा हूँ, आप देख रहे होंगे काफ़ी अच्छा कलर वेरिएंट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। जो सामने की तरफ टेम्पल है वो भी काफ़ी पीला पीला आपको दिख रहा होगा और जो यहाँ पे कलर करेक्शन हमने किया वो काफ़ी सटीक यहाँ पे हो चुका है। तो ये अपने हिसाब से अपने वीडियो फुटेज क्लिप के हिसाब से आप यहाँ पे इसको एडजस्ट कर सकते हैं। काफ़ी आसान है जैसा कि मैंने आपको बताया। और यहाँ पे ज़्यादातर तीन ही टूल्स का हम इस्तेमाल करते हैं और कैसे करते हैं वो तो मैंने आपको इस वीडियो में दिखाई दिया। तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं। आगे आने वाले वीडियो में इसके और टूल्स के बारे में आपको डिटेल में बताता हूँ। तो अगर आप इस कंप्लीट सीरीज को फॉलो करना चाहते हैं और भी सीरीज को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो में हमेशा आपके लेकर आते रहता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।